दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आपके पास वोटर आईडी कार्ड है और आपने अभी तक अपने वोटर आईडी कार्ड को आपने आधार कार्ड से लिंक नहीं किया है तो आप कैसे लिंक करेंगे। वैसे ये प्रोसेस पूरा तरीके से ऑनलाइन चालू हो चुका है, बिल्कुल फ्री में। घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से अपने आधार कार्ड और अपने वोटर आईडी कार्ड को आपस में लिंक कर सकते हैं। अगर आप लिंक नहीं करेंगे तो हो सकता है कि आगे चलकर आपको कोई प्रॉब्लम हो जब आप वहां पर वोटर आईडी कार्ड यूज करेंगे कहीं पर भी। तो आप अपने वोटर आईडी कार्ड और आधार कार्ड को लिंक कैसे करेंगे, इस वीडियो के अंदर प्रोसेस हम आपको बताने वाले हैं कि अपने मोबाइल फ़ोन से घर बैठे आसानी से कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ से बैक आना होगा, यानी कि अपने फ़ोन के स्क्रीन पर आना होगा। उसके बाद प्ले स्टोर में जाना होगा और जैसे आप प्ले स्टोर में जाएंगे यहाँ पर आपको सर्च बार पर क्लिक करना है वोटर हेल्पलाइन। तो आपके सामने एक एप्लीकेशन आ जाएगा वोटर हेल्पलाइन के नाम से। आपको इसे यहाँ से इंस्टॉल पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इसे इंस्टॉल पर क्लिक करेंगे ये एप्लीकेशन आपका डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा और इसी एप्लीकेशन की मदद से आप अपने आधार कार्ड को वोटर आईडी कार्ड से लिंक कर सकते हैं। तो कौन सा प्रोसेस और कैसा प्रोसेस है इस वीडियो के अंदर हम आपको डिटेल्स में बताने वाले हैं। तो जैसे कि आप देखेंगे हमारा ये इंस्टॉल हो चुका है, हम इसे ओपन करेंगे। जैसे इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे यह एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से ओपन हो जाती है। उसके बाद थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना है, इसका एग्री आ जाएगा। सबसे पहले ऐसे एक्सेप्ट करेंगे और नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आपके पास लैंग्वेज आ जाएगा, अपना लैंग्वेज चूज करेंगे और यहाँ पर गेट स्टार्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने इसका इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। उसके बाद यहाँ पर मिल जाएगा वोटर रजिस्ट्रेशन, आप इस पर क्लिक करेंगे। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर मिल जाता है इलेक्ट्रोल, यहाँ पर आ जाएगा इलेक्टोरल ऑथेंटिकेशन फॉर्म, एक फॉर्म मिल जाएगा सिक्स बी के नाम से, तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। थोड़ा सा आप वेट करेंगे, यहाँ पर आपको गेट, यहाँ पर लेस्ट स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। यहाँ पर आपको एक अपना मोबाइल नंबर डालना होता है, तो यहाँ पर आप मोबाइल नंबर डालेंगे, सेंड ओ टी पी पर क्लिक करेंगे, उस मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी आएगा, वो यहाँ पर डालकर आपको वेरीफाई करना होगा। तो हम यहाँ पर मोबाइल नंबर फिलअप करेंगे, उसके बाद वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। जैसे आप वेरीफाई पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाएगा। यहाँ पर मिलेगा you have, यहाँ पर आ जाएगा yes I have voter I D card number, यानी कि हमारे पास वोटर आईडी कार्ड नंबर है, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा नेक्स्ट, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको मिलेगा please enter your voter I D card number, यहाँ पर आपको अपना वोटर आईडी कार्ड नंबर डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा सेलेक्ट स्टेट, आप इस पर क्लिक करेंगे, जो भी आपका स्टेट हो वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे हम यहाँ पर अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर आपको अपना वोटर आईडी कार्ड नंबर डाल देना है। उसके बाद फैच डिटेल्स पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना होगा।
और जैसे आप यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे उसके बाद यहाँ से आपको प्रोसीड करना होगा। तो हम यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। आपके वोटर आईडी कार्ड से आपका सारा डिटेल्स यहाँ पर आ जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। अच्छे से आपको देख लेना है। उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा नेक्स्ट, आप यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे इस तरीके से पेज आ जाएगा। फिर से यहाँ पर सारा डिटेल्स आपको देख लेना है। यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे कि आपके पास आ जाएगा आधार डिटेल्स, तो यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डाल देना होगा। और उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा mobile number, email I D और आपका यहाँ पर जो गांव या आपका शहर, जो भी आप जहाँ पर भी रहते हैं उसका नेम डालेंगे और उसके बाद डन करेंगे। तो हम यहाँ पर अपना आधार नंबर और मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और प्लेस का नेम डाल देते हैं। मैंने यहाँ पर सारा डिटेल डाल दिया है। उसके बाद डन करेंगे। जैसे आप डन करेंगे आपके पास इस तरीके से एक और यहाँ पर पेज आ जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। यहाँ पर आपको अपने इस पेज को सबसे अच्छे से ध्यान से देख लेना है और उसके बाद यहाँ से आपको यहाँ पर नीचे आना है और यहाँ पर मिल जाएगा कन्फर्म। अगर आज आपको इसमें कोई प्रॉब्लम है या कुछ गलत हो गया है तो यहाँ पर मिल जाएगा कट करने का ऑप्शन, इसे आप कट करेंगे और अपना सारा सही डिटेल्स अपना फिलअप करेंगे और उसके बाद कन्फर्म कर देना है। जैसे आप यहाँ पर कन्फर्म करेंगे थोड़ा सा आपको वेट करना होगा। अभी आपके पास एक रेफरेंस नंबर दे दिया जाएगा। रेफरेंस नंबर इसलिए दिया जाता है कि अपने स्टेटस को आप चेक कर सकें। तो यानी कि हमारे पास ये एक रेफरेंस नंबर दिया गया है, इसे यहाँ से हम कॉपी करेंगे, नहीं तो हम इसका स्क्रीनशॉट ले लेते हैं इस तरीके से। और उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है कि आपको यहाँ से इसे इस तरीके से हटा देना है। हटाने के बाद फिर से आपको अपना वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसे आप इसे ओपन करेंगे अपना स्टेटस आप कहाँ से चेक करेंगे, इसके लिए आपको क्या करना होगा, थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर मिल जाएगा स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे इंटर रेफरेंस आईडी, यहाँ पर आपको वही अपना रेफरेंस नंबर डालना होगा जो आपने अभी कॉपी किया है, जो आपके सामने अभी शो हो रहा था। अभी आपके सबमिट करने पर आपको जो मिला है वो आप यहाँ पर डालेंगे और ट्रैक स्टेटस पर क्लिक करेंगे तो आपका स्टेटस भी देखने को मिल जाएगा। तो हमारे में दिखा रहा है रिकॉर्ड not found, यानी कि अभी इसका कोई रिकॉर्ड नहीं है, यानी कि मैंने अभी अभी यहाँ पर ये रिक्वेस्ट सेंड किया है। आपको यहाँ पर अड़तालीस या चौबीस घंटे के बाद आपको चेक करना है और आपका स्टेटस देखने को मिल जाएगा। तो ये होता है आसान तरीका जहाँ से आप आसानी से अपने वोटर कार्ड और आप अपने आधार कार्ड को आपस में लिंक कर सकते हैं मोबाइल फ़ोन से घर बैठे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।